नमस्कार साथियों, राम राम। स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे channel Study Path With Ritu पर। तो भाई तैयारी आपकी चली रही होगी, जैसे कि हमारा जो है महिला और बाल अपराध जो टॉपिक था हमारा Rajasthan police के लिए, उसमें हमारे अधिनियम चल रहे थे, जिसमें मैंने आपको दो तीन अधिनियम करवा दिए हैं। नेक्स्ट अगला अधिनियम है हमारा महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न, कि जो भी कामकाजी महिलाएं हैं उनका किस तरह से कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न होता है और उनके लिए क्या सजा का प्रावधान है। इससे पहले हमारा सती प्रथा अधिनियम हो चुका है और उससे पहले दहेज वाला भी हो गया था। स्त्री अशिष्ट रूपण अधिनियम, यानी कि तीन अधिनियम हमारे इससे पहले हो चुके हैं। चौथा अधिनियम ये हमारा रहेगा। ज़्यादा अधिनियम अब इसमें नहीं बचे, तीन चार अधिनियम और हैं इंपॉर्टेंट, वो आपको करवा के फिर बच्चों से संबंधित जो भी अधिनियम रहेंगे वो हम करेंगे। अब कई बच्चे कमेंट करते हैं भाई कि मैडम ये हमारे सिलेबस में नहीं है, तो सिलेबस में नहीं होता तो आप ये बताओ कि बुक डिपो पे जो बुक्स छप रही हैं क्यों छप रही हैं, वो सिलेबस के बिना ही छप गई क्या? हम्म, जब 2018 में हमारे टाइम पे ये क्या था कि ये भाई नहीं था, ये महिला और बाल अपराध जो है ये पिछले साल से जोड़ा गया है, पिछले वाले में ही। तो उस वाली भर्ती में भी ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे कि ये नहीं है कि भाई आपका योजनाओं से क्वेश्चन पूछा जाता है, आर्टिकल्स भी होते हैं, संवैधानिक प्रावधान होते हैं, कानूनी प्रावधान होते हैं, अधिनियम होते हैं बच्चों से महिलाओं से संबंधित, और एक्ट होते हैं। अब जैसे इसमें विशाखा वाली गाइडलाइन आएगी तो विशाखा वाली गाइडलाइन है, इसके बारे में पूछ लिया, तो ये महिलाओं से संबंधित जो भी सारी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। आप इस चीज़ में भ्रम में मत रहो, जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है वो सिलेबस के बाहर नहीं पढ़ाया जा रहा, और वो आएगा पेपर में क्या आता है वो तो देखो बाद की बात है, क्या आएगा हम पहले डिसाइड नहीं कर सकते, लेकिन जो टॉपिक दे रखा है उससे रिलेटेड ही आएगा। तो जैसे आज का हमारा टॉपिक रहेगा कि महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न जो अधिनियम है 2013, इस अधिनियम में क्या है कि भारतीय संविधान महिलाओं और पुरुषों दोनों के लिए समान अधिकार प्रदान करता है। महिलाओं को कार्य करने के लिए किसी भी क्षेत्र या व्यवसाय को चुनने का अधिकार प्राप्त है, लेकिन व्यवहार में महिलाओं के साथ घर और घर के बाहर दोनों जगह भेदभाव होता है, देखते भी हैं हम। कार्यस्थल पर महिला सहयोगियों के खिलाफ पुरुष सहयोगियों की ओर से अवांछित प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अश्लील संपर्क आचरण के रूप में हम समझ सकते हैं कि कईयों का ये मानना रहता है कि भाई महिलाएं जो होती हैं वो घर के चूल्हे चौके के लिए होती हैं, लेकिन उसके बावजूद उनका जो भी महिलाएं कामकाजी होती हैं, जो जॉब करती हैं, उनके साथ भेदभाव किया जाता है। तो उससे संबंधित ये अधिनियम रहेगा कि सर्वोच्च न्यायालय ने राजस्थान बनाम विशाखा केस उन्नीस सौ सत्तानवे, कि विशाखा वाला जो केस था उन्नीस सौ सत्तानवे, उसके अनुसार कोई भी अस्वीकृत यौन निर्धारित व्यवहार से संबंधित हम इसे समझ सकते हैं कि शारीरिक संपर्क या प्रस्ताव रखना, अश्लील टिप्पणी करना व साहित्य या अन्य अप्रिय जो भी शारीरिक, मौखिक या गैर मौखिक आचरण जो है वो इसमें शामिल किया गया कि उन्हें किसी भी प्रकार से प्रताड़ित नहीं किया जा सकता।
विशाखा गाइडलाइन आती है कि एक तो विशाखा वाली जो विशाखा गाइडलाइन कब बनी, ये उन्नीस सौ सत्तानवे का है। इससे पहले क्या होता है कि उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे की घटना क्या रहती है कि जयपुर का कोई भादेरी गांव था जिसमें एक सोशल वर्कर थी, महिला व बाल विकास विभाग की जो एक सोशल वर्कर थी, वो क्या है कि एक बच्ची होती है जिसका एक साल की बच्ची का विवाह हो रहा होता है, उसको रोकने की वो कोशिश करती है, जिसके बाद जो है उसी महिला को बंदी बना, उसके पति को बंदी बनाकर जो है उसके साथ गलत काम, दुष्कर्म किया जाता है, बलात्कार किया जाता है। तो उसके बाद से ही ये जो घटना हुई थी, इसके बाद जो विशाखा नाम का जो एनजीओ था उसने सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका दायर की थी। उसी के बाद क्या होता है कि विशाखा गाइडलाइन बनी थी। क्लियर है सभी को? विशाखा गाइडलाइन जो है ये क्या है कि कार्यस्थल पर होने वाले यौन उत्पीड़न उन्नीस सौ सत्तानवे में सुप्रीम कोर्ट ने कुछ दिशा निर्देश इसके तहत जारी किए थे। सुप्रीम कोर्ट ने इस निर्देशों को विशाखा गाइडलाइन के नाम, नाम दिया, जिसे विशाखा एवं अन्य बनाम राजस्थान सरकार मामले के रूप में भी जाना जाता है। विशाखा गाइडलाइन, इसके प्रमुख बिंदु क्या क्या हैं कि संविधान में वर्णित लैंगिक समानता सुनिश्चित करना, कि संविधान में जो जो आर्टिकल्स दिए गए हैं लैंगिक लैंगिक लैंगिकता से संबंधित, कि भाई महिलाओं और पुरुषों के बीच में किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। दूसरा पॉइंट कहता है इसमें कि सुरक्षित कामकाजी वातावरण उपलब्ध करवाया जाए, निर्माण करवाया जाए। कामकाजी महिला जो है उनका ये मूलभूत अधिकार है कि उनको ऐसा वातावरण मिले सुरक्षित। किसी कामकाजी महिला को अपने पुरुष सहकर्मी की तुलना में अधिक खतरनाक काम देना उसकी स्वतंत्रता के मूलभूत अधिकार के उल्लंघन है कि भाई उसको पुरुष से हार्ड काम दे देना ये जो है उसकी अधिकार के खिलाफ है। पुरुष सहकर्मी की तुलना में कार्य में किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए, पूर्ण गरिमा के साथ वो काम करे। राइट टू वर्क किसी कामकाजी महिला का अपरिहार्य अधिकार होगा और कार्यस्थल पर शिकायत निवारण समिति का गठन करना जो किसी महिला की अध्यक्षता में होगी। ये जो है विशाखा जो गाइडलाइन थी उसके प्रमुख बिंदु थे। कार्यस्थल पर महिलाओं के सम्मान की रक्षा के लिए वर्क प्लेस बिल 2012 लाया गया, जिसमें लैंगिक समानता, जीवन और स्वतंत्रता के अधिकारों को लेकर कड़े कानून बनाए गए। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम 2013 जो है इसको कामकाजी महिलाओं का संरक्षण अधिनियम, कामकाज अधिनियम, वर्क प्लेस एक्ट, विशाखा दिशा निर्देश एवं राजस्थान बनाम विशाखा वाद उन्नीस सौ सत्तानवे के नाम से जाना जाता है। यह अधिनियम 2013 में बनता है, जिसको राष्ट्रपति से अनुमति कब मिलती है? 22 अप्रैल 2013 को।
और राजपत्र में प्रकाशित 23 अप्रैल 2013 को लागू होती है 9 दिसंबर 2013 को। ये डेट याद रखनी है। इस अधिनियम की प्रकृति जो है सांविधिक है, यानी कि जिसका संविधान में उल्लेख तो नहीं है लेकिन संसद कानून के तहत इसका निर्माण करती है। संविधान में उल्लेख होता है वो संवैधानिक होते हैं। इस अधिनियम में कुल आठ अध्याय हैं और टोटल तीस धाराएँ हैं भाई। आठ अध्याय हैं, तीस धाराएँ हैं। पहला इसमें अध्याय देखते हैं, यानी कि प्रारंभिक। पहले अध्याय में लगभग जितने भी अधिनियम हमने पढ़े हैं उसमें धारा फर्स्ट यही कहती है कि अधिनियम का संक्षिप्त नाम क्या है, वह अधिनियम का प्रारंभ होता है और उसका विस्तार क्या है। ठीक है, तो अधिनियम का नाम पता ही है, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम, संपूर्ण देश में ये लागू है। धारा दो कहती है परिभाषा, तो लैंगिक उत्पीड़न की परिभाषा आती है कि ऐसा निंदनीय लैंगिक रूप से नियत व्यवहार शामिल है जिसमें जिसमें शारीरिक संपर्क और फायदा उठाया जाता हो, लैंगिक पक्षपात की मांग या अनुरोध करना, लैंगिक अर्थ वाली टिप्पणी करना, अश्लील साहित्य दिखाना, लैंगिक प्रकृति का कोई अन्य निंदनीय शारीरिक काम करना, शाब्दिक या गैर शाब्दिक आचरण करना जो है वो इसमें शामिल किया गया है। क्लियर है सभी को? धारा फर्स्ट, धारा सेकंड, धारा थर्ड कहती है कि लैंगिक उत्पीड़न का निवारण। किसी भी महिला का किसी कार्य स्थल पर लैंगिक उत्पीड़न नहीं किया जाएगा। इसके अतिरिक्त अन्य परिस्थितियों जैसे महिलाओं के कार्य में हस्तक्षेप करना, उपहासपूर्ण एवं अपमानजनक व्यवहार करना, नुकसान पहुंचाने की धमकी देना, तबादला अथवा नौकरी से निकालने की धमकी देना आदि लैंगिक उत्पीड़न की श्रेणी में आते हैं। ये आती है धारा तीन। धारा फर्स्ट, ठीक है, धारा सेकंड परिभाषा, थर्ड में लैंगिक उत्पीड़न का निवारण, धारा अध्याय सेकंड। धारा फर्स्ट जो अध्याय फर्स्ट था उसमें तीन धाराएँ हैं, अध्याय सेकंड रहेगा जिसमें धारा चार रहेगी। अध्याय सेकंड कहता है कि आंतरिक परिवाद समितियों का गठन। धारा चार कि किसी कार्यस्थल का प्रत्येक नियोजक जो है वो लिखित आदेश के द्वारा आंतरिक शिकायत समिति का गठन करेगा, परंतु जहां कार्यस्थल के आदेश पर प्रशासनिक यूनिटें भिन्न भिन्न स्थानों या उपखंडीय स्थलों पर स्थित है वहां आंतरिक समिति प्रशासनिक यूनिटों का कार्यालयों में गठित की जाएगी, जिसमें एक पीठासीन अधिकारी जो कर्मचारियों में से कार्यस्थल पर वरिष्ठ स्तर की जो नियोजित महिला होगी वो इसमें पीठासीन अधिकारी होगी। इस समिति में चार सदस्य होंगे भाई, जिसमें जिनका कार्यकाल जो है वो तीन वर्ष का होगा। चार जो सदस्य होंगे उसमें महिला का होना भी अनिवार्य है। पीड़ित महिला द्वारा घटना के तीन माह बाद तक शिकायत दर्ज करवाई जा सकती है कि भाई जैसे ही उसके साथ कोई घटना होती है तो तीन महीने के अंदर अंदर दर्ज करवा दो, तथा आंतरिक समिति द्वारा शिकायत जो है वो स्थानीय समिति को स्थानांतरित की जाएगी।
फिर आता है कि इस समिति में एक महिला अध्यक्ष जो है वो कार्यस्थल पर कार्यरत वरिष्ठ महिला होगी, ठीक है, वो महिला अध्यक्ष होगी एक तो। अधिकतम जो तीन सदस्य होंगे उसमें भी एक महिला होना अनिवार्य है। ये जो है ये समिति में कि भाई इसमें चार सदस्य होते हैं जिसमें महिला अध्यक्ष होने चाहिए, उसमें से तीन सदस्य जो है, तीन में से एक महिला का भी होना इसमें जरूरी है। अध्याय सेकंड था जिसमें परिवाद समितियों का गठन किया गया। अध्याय थर्ड कहता है कि स्थानीय परिवाद समिति का गठन, वो था आंतरिक परिवाद समिति का गठन, इसमें आएगा स्थानीय परिवाद समिति का गठन जिसमें धारा पाँच आती है। धारा पाँच कहती है कि जिला अधिकारी जो है उसकी अधिसूचना इस अधिनियम के अधीन शक्तियों का प्रयोग करने या कृत्यों का निर्वहन करने के लिए किसी जिला मजिस्ट्रेट, जिला अपर मजिस्ट्रेट, कलेक्टर या उप कलेक्टर को प्रत्येक जिले के लिए जिला अधिकारी के रूप में अधिसूचित कर सकेगी। यानी कि इसमें जिला अधिकारी जो है उसकी, उसको अधिसूचना यानी कि उसको लगाया जाता है कि आप जो है इनसे संबंधित कार्य करेंगे। स्थानीय परिवाद समिति का गठन और उसकी अधिकारिता जो है वो धारा छः में आती है। किसका गठन जिला अधिकारी के द्वारा किया जाता है स्थानीय परिवाद समिति का। ऐसे जो कार्यस्थल जहाँ पे मान लें दस से कम कर्मचारी होते हैं और उनके होने के कारण आंतरिक परिवाद समिति गठित नहीं की गई है, तो वहाँ के लैंगिक उत्पीड़न के जो परिवाद है वो स्थानीय परिवाद समिति प्राप्त करेगी। और यदि परिवाद स्वयं नियोजक के विरुद्ध हो तो जिला अधिकारी द्वारा लैंगिक उत्पीड़न के परिवाद ग्रहण करने के लिए एक नोडल अधिकारी की जो नियुक्ति है वो की जाएगी, जो ग्रामीण या जनजातीय क्षेत्र में प्रत्येक तहसील स्तर तथा शहरी क्षेत्र में वार्ड या नगरपालिका से ग्रहण परिवाद जो है वो सात दिन की अवधि के भीतर भीतर स्थानीय परिवाद समिति को भेजेगा। ये आती है धारा छः। धारा सात कहती है कि स्थानीय परिवाद जो है उसकी संरचना कैसी रहेगी और क्या समयावधि रहेगी और अन्य निबंधन या शर्तें। इस कमेटी में कम से कम चार सदस्य, ठीक है, चार सदस्य तथा एक पदेन सदस्य होता है, जिसमें जिला अधिकारी, ब्लॉक या तहसील, वार्ड या नगर पालिका स्तर की महिला कर्मचारी, उस संस्था का प्रधान, उस संस्था का एक सदस्य। ये स्थानीय परिवाद समिति की संरचना रहेगी कि उसमें कौन-कौन शामिल रहेंगे, जिसमें अध्यक्ष जो है समाज सेवा से जुड़े प्रतिष्ठित महिला होगी, यानी कि इसके जो अध्यक्ष होगी वो महिला होगी, तथा अन्य सदस्य जो है वो किसी एनजीओ से जुड़े होने से होने चाहिए, लेकिन एक सदस्य जो है वो S C S T O B C से जुड़ी महिला का होना अनिवार्य है, तथा अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल इसमें तीन वर्ष का होगा, ठीक है, उसमें भी तीन वर्ष का ही था, यानी कि तीन वर्ष का कार्यकाल होगा। जितने सदस्य होंगे उसमें महिला अध्यक्ष होने चाहिए, उसके अलावा भी एस सी एस टी से संबंधित एक महिला का होना अनिवार्य है। ये धारा सात कहती है कि इसकी क्या-क्या संरचना रहेगी, इसमें कौन-कौन शामिल होंगे, ठीक है।
कमेटी द्वारा निर्णय किया जाता है कि पीड़िता के साथ ज्यादती हुई है तो कमेटी द्वारा क्या-क्या दंड दिया जा सकता है, ये देखिए आप, स्थानीय परिवाद जो कमेटी बनती है उसके द्वारा कि अगर अपराध सिद्ध नहीं हो, कि भाई कोई अपराध जिसके विरुद्ध दिया गया है तो अगर उसके विरुद्ध अपराध सिद्ध नहीं होता है तो चेतावनी देकर उसे माफ़ करना। अपराधी पर पचास हजार रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। अपराधी के वेतन व पदोन्नति पर रोक लगाई जा सकती है। अपराधी को नौकरी से निष्कासित किया जा सकता है। फिर आता है कि यदि पीड़ित महिला कमेटी के निर्णय से संतुष्ट नहीं है तो भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौवन के तहत वो कार्य करवा सकती है, कार्यवाही करवा सकती है कि भाई इन सभी से वो संतुष्ट नहीं होती है तो वो मुकदमा दर्ज करवा सकती है आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन के तहत। ये हमने पहले पढ़ चुके हैं। समिति के कर्तव्य क्या होंगे भाई, वो क्या-क्या सहायता कर सकती है पीड़िता की, कि पीड़ित महिला द्वारा घटना के तीन माह बाद तक शिकायत दर्ज करवाई जा सकती है, ठीक है। लिखित मध्यस्थता से शिकायत का समाधान नहीं होने पर एक सप्ताह के अंदर पुलिस को आईपीसी के तहत शिकायत दर्ज कराने का निर्देश दे सकती है। जांच के लंबित रहने के दौरान व्यथित जो महिला है या पीड़ित महिला के अनुरोध पर आंतरिक या स्थानीय समिति नियोजक को सिफारिश कर सकती है कि व्यथित महिला जो है वो किसी अन्य कार्यस्थल पर स्थानांतरण कर दे, ये उसकी स्वेच्छा से। महिला के तीन माह तक की जो अवधि की जो छुट्टी है वो मंजूर कर दे और पीड़िता को अन्य किसी प्रकार की जो राहत है वो जो दी जा सकती है वो दे। फिर धारा आठ कहती है कि अनुदान और संपरीक्षा, अनुदान से संबंधित इसमें क्या प्रावधान किए गए हैं कि केंद्र सरकार संसद द्वारा इस निमित्त विधि के लिए सम्यक विनियोग के बाद राज्य सरकार को फीसों या भत्तों के लिए ऐसी धनराशि आवश्यक समझे तो अनुदान दे सकती है केंद्र सरकार। इसी में कहा गया कि राज्य सरकार द्वारा स्थापित जो भी अभिकरण है उनसे संबंधित जो लेखा है वो ऐसी रीति से रखे जाएंगे और उनको संपरीक्षित ऐसे संभाल कर रखा जाएगा जो राज्य के महालेखागार के परामर्श से विहित की जाए और लेखाओं को अभिरक्षा करने वाला जो व्यक्ति विहित किया जाएगा उसकी तारीख से पूर्व लेखाओं की प्रतिलिपि संपरीक्षक की रिपोर्ट के साथ राज्य सरकार को प्रस्तुत की जाएगी। ये धारा आठ कहती है। अध्याय चार कहता है कि परिवाद, परिवाद से संबंधित तथ्य क्या है कि धारा नौ कहती है इसमें कि लैंगिक उत्पीड़न के जो परिवाद हैं वो कि पीड़ित जो महिला है उसके द्वारा घटना की तारीख से तीन माह के अंदर अंदर उसे परिवाद पेश करना होता है, ठीक है, तीन माह यानी कि नब्बे दिन। लिखित रूप में परिवाद आंतरिक शिकायत समिति को तथा इस समिति के नहीं होने पर कि अगर आंतरिक परिवाद समिति नहीं है तो स्थानीय शिकायत समिति को दे सकती हैं। तो वहीं यदि परिवादी लिखित में शिकायत देने में समर्थ नहीं है, वो नहीं दे सकता आकर रिपोर्ट, तो समिति के जो अध्यक्ष हैं वह अन्य सदस्यों द्वारा शिकायत दर्ज कराने में उसकी मदद की जाएगी तथा समिति द्वारा विशेष परिस्थितियों में उपयुक्त कारण के दौरान समय सीमा जो है वो बढ़ा दी जाएगी कि भाई अगर भाई कोई अच्छा वो कहते हैं कठोर कारण बता दे कि भाई इस कारण से मैं ये परिवाद नहीं दे पाई, तो उसका थोड़ा समय सीमा भी बढ़ाई जा सकती है। यदि महिला शारीरिक या मानसिक रूप से असमर्थ है या मृत्यु की स्थिति में है तो उसका कोई वारिस है या जिसे वो विहित करे कि जिसके द्वारा वो परिवाद देना चाहती है, या अन्य कोई व्यक्ति लिखित रूप में परिवाद दर्ज करवा सकता है। ये धारा नौ कहती है कि लैंगिक उत्पीड़न से जो परिवाद है वो दिया जा सकता है और उसमें किस कारणों से जो वो अवधि है वो बढ़ाई जा सकती है। धारा दस कहती है कि इनसे संबंधित जो अधिनियम से संबंधित जो भी परिवाद दिए जाते हैं उनमें सुलह करवा ली जाती है या राजीनामा, ये धारा दस कहती है। ये इंपॉर्टेंट भी है भाई कि कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न से संबंधित धारा दस जो है उसमें राजीनामे का प्रावधान किया गया है। इस अधिनियम के तहत महिला के अनुरोध करने पर समिति सुलह के माध्यम से मामले को निपटाने का प्रयास करेगी। एक, लेकिन यदि अगर परंतु धन संबंधी को भी कोई भी समाधान है वो सुलह के आधार पर नहीं होगा, उसके लिए सबूत चाहिएगा। सुलह के आधार पर कोई समाधान होता है तो इसकी लिखित जो सूचना है वो आंतरिक परिवाद समिति या स्थानीय परिवाद समिति द्वारा नियोजक या जिलाधिकारी को दी जाएगी तथा फैसले की जो प्रतिलिपि है वो परिवादी व प्रत्यर्थी जिसके खिलाफ दी है दोनों को उपलब्ध करवाई जाएगी राजीनामे की, भाई जिसने किया है और जिससे किया है। सुलह के आधार पर समाधान होने पर समिति द्वारा किसी प्रकार की जांच संचालित नहीं की जाएगी, ये धारा दस कहती है। धारा ग्यारह कहती है कि परिवाद के बारे में जांच, परिवाद से संबंधित जांच कि किसी कर्मचारी महिला के मामले में आंतरिक या स्थानीय शिकायत समिति उपलब्ध सेवा नियमों के अधीन जांच करेगी। वहीं अगर घरेलू कर्मकार की दशा में स्थानीय समिति जो है प्रथम दृष्टि से अगर मामला आता है कि पहली बार है तो आईपीसी की धारा 509 के अधीन मामला दर्ज कराने के लिए शिकायत के सात दिन के अंदर अंदर पुलिस को परिवाद भेजेगी कि वो आईपीसी 509 के तहत मामला दर्ज करे। और यदि सुलह के आधार पर किया गया जो समझौता है उसका पालन नहीं होता कि किसी से आपने राजीनामा कर लिया और वो राजीनामे पे अटल नहीं है तो समिति जांच की कार्रवाई करेगी और पुलिस को परिवाद भेज देगी। जांच समितियों को जांच के दौरान सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त होती हों तो यह जांच नब्बे दिनों के अवधि में पूरी की जाएगी। कि अगर आपने राजीनामा कर भी लिया है ना भाई इसमें, तो अगर इसमें राजीनामा हो भी जाता है उसके बावजूद भी जिससे आपने राजीनामा किया है वो नहीं मानता है तो इसमें पुलिस जो है उसको परिवाद भेज दिया जाता है और इसके तहत जो है 509 के तहत मामला दर्ज करने के लिए बोला जाता है और इसकी जो जांच है वो वही नब्बे दिन के अंदर अंदर पूरी की जाती है। अध्याय पाँच कहता है कि परिवाद के बारे में जो जांच होती है वो किस प्रकार की जाएगी। धारा बारह इसके तहत आती है धारा बारह।
कि जांच के लंबित रहने के दौरान क्या कार्रवाई की जाएगी अगर जांच लंबित रहती है उनसे संबंधित, कि इस धारा के तहत यदि पीड़ित महिला द्वारा लिखित में अनुरोध किया गया है तो आंतरिक या स्थानीय शिकायत समिति नियोजक को निम्न सिफारिश कर सकती है। क्या करेगी कि व्यथित महिला या प्रत्यर्थी जिसके खिलाफ दी है उनका किसी एक का ट्रांसफ़र, महिला की तीन माह की अवधि तक छुट्टी मंजूर करे, पीड़िता को अन्य राहत पहुंचाए। ये जो है वो इसके दौरान कि भाई अगर जांच में थोड़ी विलंब हो रहा है तो क्या कार्रवाई की जा सकती है कि भाई अगली जो भी पीड़ित महिला है उसको राहत मिले। धारा तेरह होती है भाई जांच रिपोर्ट। धारा तेरह कहती है कि जांच रिपोर्ट इस अधिनियम के तहत जांच पूरी होने पर आंतरिक या स्थानीय शिकायत समिति अपनी जांच रिपोर्ट जो हो दस दिन के अंदर अंदर आंतरिक परिवाद समिति के नियोजक या स्थानीय परिवाद समिति के जिला अधिकारी तथा इसके साथ ही संबंधित पक्षकारों को भी उपलब्ध करवाई जाएगी। यदि दोष सिद्ध नहीं होता है तो मामले में कोई कार्रवाई अपेक्षित नहीं की सिफारिश करेगी तथा दोष सिद्ध होने पर समिति द्वारा उपलब्ध सेवा नियमों के अधीन दोषी पर कार्यवाही करने की सिफारिश की जाएगी और नियोजक तथा जिला अधिकारी सिफारिश प्राप्त करने के साठ दिन के अंदर अंदर दोषी पर कार्यवाही करेगा जांच रिपोर्ट पर। कि जांच रिपोर्ट अगर सिद्ध हो जाती है कि भाई वो दोषी है तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। ठीक है। फिर धारा आती है चौदह कि मिथ्या या द्वेषपूर्ण जो परिवाद है और मिथ्या साक्ष्य के लिए दंड। कि धारा चौदह इंपॉर्टेंट है भाई इसमें कि अगर कोई महिला द्वेषपूर्ण तरीके से या गलत साक्ष्य प्रस्तुत करके किसी के खिलाफ परिवाद देती है तो उसके लिए भी दंड का प्रावधान इसमें किया गया है। कि मिथ्या या द्वेषपूर्ण परिवाद कि महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम 2013 की धारा 14 के अंतर्गत यदि आंतरिक या स्थानीय शिकायत समिति इस निष्कर्ष पर पहुंचती है कि प्रत्यर्थी के विरुद्ध जिसके खिलाफ परिवाद दिया है, जो परिवाद है वो द्वेषपूर्ण है या अथवा झूठा है या साक्ष्य गलत प्रस्तुत किए गए हैं, तो ऐसी महिला के विरुद्ध सेवा नियमों के अधीन कार्यवाही की सिफारिश की जाती है। कि कई कई बार होता है कि द्वेषपूर्ण तरीके से या ईर्ष्यापूर्ण तरीके से भी किसी के खिलाफ झूठे साक्ष्य प्रस्तुत करके जो है परिवाद दिया जाता है। धारा पंद्रह कहती है कि प्रतिकर या मुआवजे की जो अवधारणा है वो धारा पंद्रह में है। इस अधिनियम के अंतर्गत पीड़ित महिला को दी जाने वाली राशि, कि भाई जो भी पीड़ित महिला है उसको दी जाने वाली जो राशि है उससे संबंधित रहेगा कि इसके लिए आंतरिक समिति या स्थानीय समिति क्या बातें करेगी कि मानसिक आघात पहुंचा है पीड़िता को, पीड़ा, यातना और भावनात्मक कष्ट हुआ है, लैंगिक उत्पीड़न से हानि हुई है, चिकित्सा व्यय हुआ है, तो प्रत्यर्थी की आय जिसके खिलाफ उन्होंने परिवाद दिया था तो उसकी आय और वित्तीय हैसियत एक मु एक मुश्त या किस्तों में ऐसे सदाई की साध्यता करेगी। यानी कि जिसके खिलाफ दिया था उसी से जो है वो मुआवजे की अवधारणा इसके तहत की गई है कि उसी से मुआवजा जो है वो दिलाया जाएगा। ये आता है धारा पंद्रह में।
धारा 16 कहती है कि परिवाद की अंतर्वस्तुओं और जांच कार्यवाहियों के प्रकाशन या सार्वजनिक करने का प्रतिषेध, कि किसी प्रकार से क्या होता है कि जो भी परिवाद में कार्रवाई की जाती है उसको किसी को पब्लिक नहीं करना या किसी को दिखाना नहीं है आरटीआई के अलावा, ठीक है। कई कई बार आरटीआई से मांगते हैं तो वो देते हैं, उसके अलावा किसी को भी है ये सार्वजनिक रूप से ये जो जांच है वो नहीं की जाएगी। कि सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 में किसी बात के होते हुए भी भाई आरटीआई का क्या रहता है कि भाई कोई भी परिवाद किसी ने जांच के लिए दिया, ठीक है, तो उसमें पुलिस ने क्या कार्यवाही की या परि जिसके अपरिवादी के खिलाफ क्या कार्रवाई की गई, तो इसकी जो भी कि भाई मैं जानना चाहता हूँ कि मेरे परिवाद पर क्या कार्रवाई हुई है, तो जो क्या कार्रवाई हुई है उसके लिए जो वो आरटीआई के तहत उसमें सूचना मांगता है। इसमें आता है कि धारा नौ के अधीन किए गए परिवाद की अंतर्वस्तुओं, व्यथित महिला प्रत्यर्थी और साक्ष्यों की पहचान और सुलह और जांच कार्यवाहियों से संबंधित किसी जानकारी, आंतरिक समिति या स्थानीय समिति की सिफारिशें तथा इस अधिनियम के अधीन नियोजक या जिलाधिकारी द्वारा की गई कार्यवाही को किसी भी रीति से प्रकाशित प्रेस और मीडिया को संसूचित या सार्वजनिक नहीं किया जाएगा, कि किसी प्रकार से उसे पब्लिक नहीं किया जाएगा। ठीक है, धारा नौ का जिक्र किया गया है। धारा नौ में क्या है? लैंगिक उत्पीड़न का जो परिवाद है जो महिला द्वारा दिया जाता है उससे संबंधित। ठीक है, किसी प्रकार की जांच, कोई भी किसी ने भी कोई परिवाद या साक्ष्य प्रस्तुत किए हैं, किसी ने बयान दिए हैं, किसी ने कोई भी साक्ष्य इसमें दिए हैं तो वो पब्लिक नहीं किए जाएंगे। ठीक है, धारा सत्रह कहती है कि परिवाद की अंतर्वस्तुओं और जांच कार्यवाहियों के प्रकाशन या सार्वजनिक करने के लिए दंड, कि भाई आपने ऐसी हरकत की है तो इसके लिए क्या दंड रहेगा, जो है इसमें जब कोई व्यक्ति धारा सोलह के उपबंधों का उल्लंघन करता है तो ऐसी स्थिति में वो विहित की जाए दंड के लिए दायी होगा। यानी कि सोलह के तहत जो भी उसने अपराध किया उसके लिए धारा सत्रह में उसके लिए दंड का प्रावधान है। धारा अठारह कहती है कि अपील, धारा सत्रह के जो उपबंध है उनके अधीन जो आप अपील करना चाहते हो कि भाई मेरे साक्ष्य पब्लिक हुए हैं तो इनसे संबंधित आप कोई भी अपील करना चाहते हो तो नब्बे दिन के अंदर अंदर कर सकते हो। आपको आएगा आगे जो भी शास्त्रीय दंड होगा उनसे संबंधित। धा अध्याय कहता है अगला कि नियोजक के कर्तव्य। अगला अध्याय आता है छः, नियोजक के क्या कर्तव्य होंगे। धारा उन्नीस, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम 2013 की धारा 19 के अंतर्गत नियोजकों से संबंधित कर्तव्य जैसे कार्यस्थल पर सुरक्षित वातावरण उपलब्ध करवाएं, लैंगिक उत्पीड़न से संबंधित दंड और आंतरिक शिकायत समिति के गठन की जानकारी किसी उपयुक्त सार्वजनिक स्थान पर उपलब्ध करवाना। अधिनियम के प्रचार और इसके उपबंधों को कर्मचारियों को सुग्राही बनाने के हेतु नियमित अंतराल पर कार्यशालाओं और जागरूकता कार्यक्रमों का आयोजन करवाएँ। आंतरिक या स्थानीय शिकायत समिति को परिवादों पर कार्रवाई करने और जाँच के संचालन हेतु आवश्यक सूचना उपलब्ध करवाएँ। आंतरिक या स्थानीय शिकायत समिति के समक्ष प्रत्यर्थी या साक्ष्यों की उपस्थिति सुनिश्चित करने में मदद। व्यथित जो पीड़ित महिला है वो किसी भी विधि कानून के अधीन अपराध के संबंध में कोई परिवाद फाइल करना चाहे तो उसकी मदद करना। लैंगिक उत्पीड़न को सेवा नियमों के अंतर्गत कदाचार मानना व संबंधित कार्यवाही करना। आंतरिक शिकायत समिति द्वारा रिपोर्टों के समय पर प्रस्तुत किए जाने को मॉनिटर करना, उसकी देखरेख करना कि समय पर जाँच की जा रही है। पीड़ित महिला जो है वो अगर सुलह करना चाहती है तो राजीनामा करना चाहती है या वो परिवाद पेश करने में समर्थ नहीं है तो उसकी सहायता करना, ये जो सारे कार्य हैं वो नियोजक के होते हैं। उसको सुरक्षित और अच्छा जो है वो वातावरण उपलब्ध करवाना। फिर अध्याय सात आता है जिसमें आता है कि जिला अधिकारी के कर्तव्य और शक्तियाँ। धारा 20 जिला अधिकारी के कर्तव्य, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम 2013 की धारा 20 जिला अधिकारी का कर्तव्य होगा कि स्थानीय शिकायत समिति द्वारा प्रस्तुत जो भी रिपोर्टें हैं उनको समय से किए दिए जाने को मॉनिटर करना, उसकी देखरेख करना तथा ऐसे उपाय करना जो लैंगिक उत्पीड़न और महिलाओं के अधिकारों के संबंध में जागरूकता के लिए आवश्यक हो। ये जिला अधिकारी के कर्तव्य होते हैं इस अधिनियम से रिलेटेड। अध्याय आठ है, कहता है विविध, विविध या प्रकीर्णन से संबंधित आता है। इसमें आती है धारा 21। धारा 21 कहती है कि समिति द्वारा वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करना, कि जो भी समिति ने जाँच की है उसके पास कितने परिवाद प्राप्त हुए, वार्षिक रिपोर्ट जो वो समिति द्वारा प्रस्तुत की जाती है। समिति द्वारा वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करना, आंतरिक समिति या स्थानीय समिति प्रत्येक कैलेंडर वर्ष में एक वार्षिक रिपोर्ट तैयार करेंगी और उसे नियोजक और जिला अधिकारी को प्रस्तुत करेंगी। जिला अधिकारी प्राप्त वार्षिक रिपोर्ट संबंधी एक संक्षिप्त रिपोर्ट राज्य सरकार को भेजता है। ये आता है धारा 21 में। धारा 22 कहती है कि वार्षिक रिपोर्ट जो होती है उसमें नियोजक द्वारा जानकारी का सम्मिलित किया जाना कि भाई वार्षिक रिपोर्ट में नियोजक अपनी क्या जानकारी ऐड करना चाहता है। धारा 23 कहती है समुचित सरकार द्वारा कार्यान्वयन की मॉनिटर करना, कि उसके रखरखाव करना कि भाई सही ढंग से जो अधिनियम है उसके तहत धाराएँ काम, धाराओं में काम हो रहा है या नहीं हो रहा। धारा 24 कहती है कि समुचित सरकार के द्वारा अधिनियम के प्रचार के लिए उपाय करना, कि इस अधिनियम के उपबंधों के बारे में जनता की समझ बढ़ाने के लिए जागरूकता लाना। शिक्षा संसूचना की जो संसूचना और प्रशिक्षण सामग्री विकसित करवाना, जागरूकता कार्यक्रम आयोजित करवाना।
ये आते हैं धारा 24 में। धारा 25 कहती है कि सूचना मांगने और अभिलेखों का निरीक्षण करने की शक्ति कि समुचित सरकार किसी नियोजक या जिला अधिकारी से लैंगिक उत्पीड़न के संबंध में जो ऐसी लिखित सूचना है वो प्रस्तुत करने की मांग करेगा, जो उसे अपेक्षित हो कार्यस्थल का निरीक्षण करने के लिए प्राधिकृत कर सकेगी और ऐसी अवधि के भीतर जो आदेश विनिर्दिष्ट किए जाएं। यानी कि सूचना मांगने पर अभिलेखों का निरीक्षण करने की जो शक्ति है वो सरकार की होती है। अगली धारा आती है धारा 26 की अधिनियम के उपबंधों के अनुपालन के लिए दंड, कि अगर इसका अनुपालन कोई करता है उसके लिए दंड का प्रावधान धारा 26 में है कि जब कोई नियोजक आंतरिक समिति का गठन करने में असफल रहता है, कार्यवाही करने में असफल रहता है और इस अधिनियम के किन्हीं नियमों का उल्लंघन करता है, उल्लंघन करने का प्रयास करता है, उल्लंघन को दुष्प्रेरित करता है, वह ऐसे जुर्माने तो वह ऐसे जुर्माने में से पचास हजार रुपये तक का हो सकता है दंडनीय होगा। यानी कि इसमें पचास हजार रुपये तक का तो क्या है, जुर्माने का प्रावधान किया गया है धारा 26 में। कोई नियोजक जो है वो मान लो अगर इस अधिनियम के अधीन दंडनीय किसी अपराध में सिद्ध दोष ठहराए जाने के बाद उसी अपराध को अगर दोबारा करता है ना भाई, एक बार उससे जुर्माने से दंडित कर दिया, दोबारा वो ऐसा ही अपराध करता है, तो पहली दोष सिद्धि पर अधिरोपित दंड से दुगुने दंड का वो भागी होगा। समझो इस लैंग्वेज को कि अगर किसने दोबारा अपराध कर दिया तो जो है उसके ऊपर पहले जो जुर्माना लगा था, जुर्माने का दंड लगा था, उससे दुगुना जो है वो अब की बार लगेगा। अपराध दोबारा किया तो जुर्माना भी दोबारा ही होगा, ठीक है, दुगुना होगा। धारा 27 कहती है कि न्यायालयों द्वारा अपराध का संज्ञान लेना, कि उसे अपने कामों में लेना, संज्ञान होता है कि उस पर विचार करना, संज्ञान होता है कि यानी कि उसके ऊपर क्या विचार किया गया है। कि महानगर मजिस्ट्रेट या जो प्रथम श्रेणी न्यायिक मजिस्ट्रेट होते हैं, इनसे निम्न पंक्ति के कोई भी न्यायाधीश इस अधिनियम के अधीन दंडनीय किसी अपराध की सुनवाई नहीं करेगा। इस अधिनियम के अधीन दंडनीय किसी अपराध या संज्ञान निम्न व्यक्तियों जैसे व्यथित महिला, आंतरिक परिवाद समिति या स्थानीय परिवाद समिति द्वारा परिवाद प्रस्तुत करने पर ही संज्ञान लिया जा सकता है। समझ गए धारा 27 तक? यानी कि अगर महिला के द्वारा या आंतरिक परिवाद समिति, स्थानीय परिवाद समिति द्वारा कोई भी प्रस्तुत परिवाद होता है, उसी के ऊपर प्रथम श्रेणी न्यायिक मजिस्ट्रेट जो है वो संज्ञान लेता है। धारा 28 कहती है क्या कहती है कि अधिनियम का किसी भी अन्य विधि के अल्पीकरण में न होना, कि अधिनियम जो है इसे, इसका किसी भी अन्य विधि के, कि कोई अन्य कानून बनाएगा उसके अल्पीकरण में नहीं होना, कि उससे नीचे का जो है वो इसमें अधिनियम या प्रावधान नहीं किए जाएंगे। धारा उनतीस कहती है कि समुचित सरकार की नियम बनाने की शक्ति की, इसमें जो नियम बनाने की शक्ति केंद्र सरकार करती है और केंद्र सरकार जो है इस अधिनियम के उपबंधों को कार्यान्वित करने के लिए नियम बनाएगी। धारा तीस है, इस अधिनियम में लास्ट धारा आती है तीस, जिसमें कहा गया कि कठिनाइयों को दूर करने की शक्ति। तो कठिनाइयाँ तो दूर तभी होंगी भाई जब अधिनियम जो बनाया गया है इसका सही तरीके से पालन हो। तो इनके जो अधिनियम उपबंध है उनको प्रभावी करने में कोई कठिनाई उत्पन्न होती है तो केंद्र सरकार ऐसे उपबंध करेगी। तो ऐसे जो उपबंध होंगे, ऐसे जो नियम बनाए जाएंगे या जो भी कानून बनाए जाएंगे वो तीस दिन के अंदर अंदर बनाए जाएंगे, ठीक है। तो ये आती है धारा तीस। देखो भाई ये जो अधिनियम है ये है कि कार्यस्थल पर जो महिलाएं होती हैं उनका कैसे लैंगिक उत्पीड़न किया जाता है, इसमें जो मेन मेन चीज़ें हैं वही पूछी जाएंगी। और इनका जो जैसे पूछने का जो तरीका है वो हम क्वेश्चंस में ज़्यादा पता चलेगा हमें कि भाई क्वेश्चंस में किस तरीके से जो है वो इसे अधिनियम से संबंधित पूछा गया है, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि जो भी दंड है, ठीक है, या परिवाद से संबंधित या नियोजक के क्या कर्तव्य होते हैं वो कौन सी धारा में आता है, कोई जो भी आंतरिक या स्थानीय समितियां हैं वो कौन-कौन सी धाराएं में, धाराओं में आती हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो इसके तहत पूछी जाती हैं। देखो भाई ये नहीं कह सकते कि ये जो अधिनियम है ये इम्पोर्टेंट नहीं है, क्योंकि आज के टाइम पे अगर देखें तो कार्यस्थल पर जो लैंगिक उत्पीड़न है ये काफ़ी बढ़ता ही जा रहा है, ठीक है। तो ये अधिनियम था भैया हमारा। इससे रिलेटेड कोई भी अगर हो आपके कि भाई लगे भाई ये चीज़ हमें समझ में नहीं आ रही है तो वो कमेंट कर देना। इसकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध करवा दी जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा अधिनियम है जो सुटेबल रहता है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, आज के लिए धन्यवाद। अच्छे से पढ़ते रहिए और जो अच्छे सीबीटी की तैयारी के लिए जो आप हैं टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, उसमें जो है मैं डेली current affairs भी डालती हूँ और अदर जो क्वेश्चंस होते हैं इंपॉर्टेंट वो भी डालते हैं। और इससे रिलेटेड या कि कोई भी प्रकार की जो नई वैकेंसी आती है या कोई भी अपडेट होती है भर्तियों से संबंधित तो वो सारी आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, ठीक है। धन्यवाद।